हेलो हाय फ्रेंड्स, आज अपन इस वीडियो में class 7 का chapter fractions, decimals and rational numbers का exercise 1 सेकंड क्वेश्चन सॉल्व करेंगे फ्रेंड्स। क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले अगर आपने इस चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया तो subscribe कर लीजिए, बाजू बेल आइकन को भी दबा लीजिए ताकि आपको मैं जब भी नया वीडियो पोस्ट किया तो आपको नोटिफिकेशन आए, और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर भी कर दीजिए। Thank you. So first question देख लीजिए friend, arrange the following in ascending order. Okay, so आप इसको असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना है फ्रेंड्स। आपको इसके अंदर टू बिट्स है, एक एक करके असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना है। तो फर्स्ट आपको इसको करना क्या है फ्रेंड्स, जो भी आपको डिनोमिनेटर में दिया सो है उसका पहले एलसीएम निकाल लेंगे तो आपको असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करने में बहुत सिंपल हो जाता। तो क्या क्या है फ्रेंड्स, एट कॉमा सिक्स कॉमा टू, ये क्या है, जो भी नीचे that is denominator में जो भी है उसको आप क्या करें असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करने के लिए ये इसका पहले एलसीएम निकाल लेना चाहिए। तो आप देखिए सब में टू कॉमन है, सो टू फोर ज़ा टू थ्री ज़ा टू वन ज़ा। फिर इसके बाद में देखिए फ्रेंड्स थ्री है फोर है, सो थ्री ले लेंगे, थ्री फोर के टेबल में नहीं जाता तो सेम लिख लेंगे, तो ये वन फिर ये वन, फिर इसके बाद में फोर ले लेंगे, फोर वन ज़ा वन ज़ा वन, सो टू थ्री फोर। सो आप क्या हो जाएंगे आपका एलसीएम two comma three, two into three into four, two three ज़ा सिक्स, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर। सो एलसीएम कितना आया, ट्वेंटी फोर आया। तो आपको ट्वेंटी फोर आया तो आपको क्या करना है फ्रेंड्स, जो भी आपका नंबर्स है that is five by eight, five by six, one by two, आप इसको क्या करना है सबके नीचे ट्वेंटी फोर आना। तो एट कितने टाइम्स हो जाएंगे फ्रेंड्स, देखिए टू फोर ज़ा एट, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, सो एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर। सो आपको न्यूमरेटर में भी थ्री से मल्टीप्लाई करना है और डिनोमिनेटर में, सो ट्वेंटी फोर आ जाएंगे। फिर उसी तरह सिक्स, टू थ्री ज़ा सिक्स, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, सो सिक्स है ऑलरेडी तो किससे मल्टीप्लाई करना, फोर से, तो फाइव फोर ज़ा और नीचे ट्वेंटी फोर। अभी देखिए टू थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, तो कितने टाइम्स, ट्वेल्व टाइम्स मल्टीप्लाई करना है, किससे, वन से, बाई ट्वेंटी फोर। तो देखिए नीचे सबके इसमें twenty four twenty four twenty four हो गया। ऊपर क्या करिए जस्ट मल्टीप्लाई कर दीजिए आप, सो फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन बाई ट्वेंटी फोर। ओके, अभी ये देखिए फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी बाई ट्वेंटी फोर, अभी ट्वेल्व वन ज़ा ट्वेल्व बाई ट्वेंटी फोर। सो देखिए फ्रेंड्स सबसे छोटा कौन सा है ऊपर नंबर में, नीचे तो सबके बराबर हो गया that is twenty four twenty four twenty four, और यहाँ पे देखिए सबसे छोटा ट्वेल्व है, तो ट्वेल्व किसके किधर से आया फ्रेंड्स, वन बाई टू से, तो अपन ट्वेल्व को लिखे तो फर्स्ट आपको क्या हो गया वन बाई टू आ गया नंबर। देखिए ट्वेल्व और ट्वेंटी फोर किसके Fractions में बना सो है, वन बाई टू के तो बना सो, तो वन बाई टू आ गया। उसके बाद में देखिए फिफ्टीन, ट्वेल्व से थोड़ा बड़ा फिफ्टीन है, फिर उसके बाद में ट्वेंटी है, नीचे तो सबके नंबर सेम हो गए, पहले ये नंबर सेम करना है, फिर उसके बाद में देखिए सबसे छोटा कौन है पहले लिख लेना है। असेंडिंग ऑर्डर बोल रहा है तो असेंडिंग ऑर्डर का मतलब क्या होता है, छोटे से बड़ा लिखना है आपको। ओके, सो फर्स्ट वन बाई टू आ गया। उसके बाद में देखिए ट्वेंटी सबसे बड़ा है और फिफ्टीन है, तो फिफ्टीन किसके, फाइव बाई एट का है, तो फाइव बाई एट आ गया।
फिर उसके बाद में ट्वेंटी बाई ट्वेंटी फोर सबसे बड़ा है तो फाइव बाई सिक्स आएगा। So this is your answer, first bit का यही आंसर है। I hope it is clear friends. मैंने बहुत सिंपल वे में आपको इसको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। ओके, इसी तरीके से आप करेंगे तो आपको बहुत सिंपल आंसर आ जाएगा। सो यही भी सेम सेकेंड बिट भी आपको सेम इसी तरह सॉल्व करना है फ्रेंड। तो देखिए यहाँ पर भी एलसीएम क्या करना है, नीचे जैसे कि डिनोमिनेटर में फाइव थ्री टेन, ये इसका ही एलसीएम लेना है। तो यहाँ पे देखिए फर्स्ट आप क्या करिए, फाइव दोनों में कॉमन है तो फाइव ले लीजिए, फाइव वन सा फाइव थ्री नहीं जाएगा फाइव के टेबल में, और ये टू। सो आप क्या करिए फर्स्ट टू ले लिए, वन टू के टेबल में थ्री नहीं जाता, वन, सो फिर three one one one, so five into two into three, so five two ज़ा टेन, टेन थ्री ज़ा थर्टी। ओके, कितना थर्टी, थर्टी आ गया। अभी क्या करना है फ्रेंड्स, फाइव है ऑलरेडी तो किससे मल्टीप्लाई करना है, टू थ्री ज़ा सिक्स, सो फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, सो ऊपर भी सिक्स से मल्टीप्लाई करना है। पहले जो भी है मैं लिख ले रहा हूँ फ्रेंड्स, फिर उसके बाद में अपन क्या करेंगे, सो दैट इज टू सिक्स ज़ा नीचे थर्टी आ जाएंगे। क्यों, क्योंकि ऑलरेडी फाइव था, सो टू थ्री ज़ा, सो टू थ्री ज़ा दैट इज सिक्स, सिक्स से ऊपर और नीचे मल्टीप्लाई करना है। फिर सेम यहाँ पे थ्री है खाली, सो फाइव टू ज़ा दैट इज टेन से मल्टीप्लाई करना है, सो वन इंटू टेन बाई थर्टी। फिर आपको देखिए टेन है, सो दैट इज टेन है बोलते हो, फाइव टू ज़ा टेन है तो किससे मल्टीप्लाई करना है, थ्री से करना है, ऊपर भी और नीचे भी, सो थर्टी थ्री थ्री ज़ा that is nine. Okay, so I hope it is clear friends. Okay, अभी देखिए टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व बाई थर्टी, वन टेन ज़ा टेन बाई थर्टी, फिर थ्री थ्री ज़ा नाइन बाई थर्टी। ओके, सो अभी यहाँ तक क्लियर है। मैं क्या बोला, असेंडिंग ऑर्डर में बोल रहा है तो छोटे से बड़ा करना है। तो सबसे छोटा नंबर क्या हो गया, देखिए जब डिनोमिनेटर सबके सेम हो गए तो आपको छोटा नंबर देखना है। छोटा नंबर किसका है, नाइन का है, सो नाइन बाई थर्टी किसका है, ये थ्री बाई टेन का है। थ्री बाई टेन छोटा नंबर है, सबसे छोटा नंबर। क्वेश्चन को देख के आप आंसर लिखना है फ्रेंड। ये देखिए इसके नीचे ये चाह रहा है तो थ्री बाई टेन आ गया। फिर उसके बाद से उससे थोड़ा बड़ा कौन है, टेन है, फिर उसके बाद में ट्वेल्व है, तो कौन है ten by two, ten by thirty का कौन है, वन बाई थ्री, फिर उसके बाद में टू बाई फाइव। तो ये असेंडिंग ऑर्डर है। ओके, तो इसका आंसर यही है, three by ten, one by three, two by five. So I hope it is clear friends. इस तरीके से अपन को इस बिट को सॉल्व करना था। मैंने बहुत सिंपल वे में आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ।
आपको वीडियो कैसा लगा है ज़रूर मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। अगर आपने इस चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर भी कर दीजिए और आपको वीडियो पसंद आया तो ज़रूर लाइक करिए। Thank you, bye.